नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको चावल से भोलेनाथ के लिए किए जाने वाला एक ऐसा उपाय बताएंगे जिसे करने से थोड़े ही समय में आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। माना जाता है कि इस उपाय को करने से पूरे साल ही आपके पास जमकर पैसा आता है। पूरे साल आपके पास पैसों की कोई कमी नहीं रहती है। भोलेनाथ की कृपा से सभी कष्ट दूर हो जाएंगे, सभी बिगड़े कार्य भी बनने लगेंगे। दोस्तों, देवों के देव महादेव ही एकमात्र ऐसे भगवान है जिसकी पूजा हर कोई व्यक्ति करता है, चाहे वह मनुष्य हो, देवता हो, मनुष्य जीवन में उत्पन्न हुआ क्षीण से क्षीण व्यक्ति हो, या फिर चर अचर राक्षस या दैत्य क्यों ना हो, यहाँ तक कि पशु पक्षी व जानवर भी भोलेनाथ की पूजा करते हैं। जब तक दुनिया कायम है तब तक महादेव शिव शंकर की महिमा गाई जाती रहेगी। शिव पुराण के अनुसार केवल महादेव शिव शंकर भोलेनाथ ही ऐसे भगवान हैं जो कि थोड़ी सी पूजा मात्र से ही प्रसन्न होकर अपने भक्तों को मनोवांछित फल प्रदान करते हैं। शिव पुराण के अनुसार कहा गया है कि भगवान शिव शंकर की पूजा यदि सच्चे हृदय से की जाए तो मनुष्य को सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। सभी कष्ट भगवान हर लेते हैं और मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। इसीलिए दोस्तों, एक बार कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव शिव शंकर भोलेनाथ अवश्य लिख दीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। भोलेनाथ इतने भोले हैं कि अपने सभी भक्तों पर समान कृपा बरसाते हैं। इसीलिए माना जाता है जो कोई व्यक्ति भगवान शिव शंकर को शीघ्र प्रसन्न करना चाहता है उसे सुबह प्रातःकालीन शीघ्र उठ करके भोलेनाथ की पूजा करनी चाहिए। जब भी आप भगवान शिव शंकर की पूजा करें तो माता पार्वती, नंदी, गणेश और कार्तिकेय की पूजा भी अवश्य करें, यानी समस्त शिव परिवार की पूजा भी अवश्य करें। भगवान को अक्षत, बेलपत्र, आंकड़े या धतूरा, ये सभी वस्तुएं बहुत प्रिय हैं। इसीलिए जब भी आप इनकी पूजा करें तो अवश्य इनमें से कुछ ना कुछ अवश्य चढ़ाएं। दोस्तों, अगर आप पैसों की कमी से परेशान हैं, आपके घर आर्थिक तंगी चल रही है, धन की हानि होती रहती है, तो धन संबंधी सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए और धन प्राप्ति के योग बनाने के लिए हम आपको आज की इस वीडियो में चावल से करने वाला एक बहुत ही आसान सा उपाय बताने वाले हैं। इस उपाय को करने से भोलेनाथ की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं शीघ्र ही समाप्त हो जाती हैं। बस आप कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, शिव शंकर भोलेनाथ एक बार अवश्य लिख दीजिए। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें, शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। क्योंकि दोस्तों, भगवान शिव शंकर की कृपा से धन लाभ के योग बनते हैं और धन प्राप्ति अचानक से ही आपके पास होने लगती है।
दोस्तों, इस उपाय को किस प्रकार से करना है, ये पूर्ण विधि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देख करके जान लें, ताकि आप कोई गलती ना करें और आपको इस उपाय का पूरा परिणाम आपको मिल सके। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको अपने घर के नजदीक ही किसी शिव मंदिर में जाना है। इस उपाय को करने के लिए आप थोड़े से चावल लें। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार वैसे तो इस उपाय को करने के लिए आपको कम से कम आधा किलो चावल लेने चाहिए, लेकिन अगर आपके घर में कोई आर्थिक समस्या है, आप नहीं ले सकते हैं, तो आप इस उपाय को एक मुट्ठी चावल से भी कर सकते हैं। जब भी आप, जिस दिन भी आप इस उपाय को करना वा, करने वाले हैं, करना चाहते हैं, उस दिन आप सवेरे जल्दी उठ जाएं और स्नान आदि सभी कार्यों से निवृत्त हो जाएं। दोस्तों, देवताओं के पूजन में सदैव ही साबुत चावलों का प्रयोग होता है। टूटे हुए या खंडित चावल इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। इसीलिए इस पूजा में भी आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो चावल आप ले रहे हैं वे साबुत होने चाहिए, टूटे फूटे या खंडित नहीं होने चाहिए। क्योंकि दोस्तों, साबुत चावल पूर्णता व पवित्रता का प्रतीक माना जाता है। साबुत चावल को ही अक्षत कहा जाता है। अक्षत के बिना कोई भी पूजन अधूरा रहता है। दोस्तों, वैसे तो भगवान शिव शंकर की किसी भी रूप में आप पूजा कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसे मंदिर में जाएं जहां पर भगवान शिव शंकर की शिवलिंग मौजूद हो, क्योंकि शिव पुराण में वर्णित है कि भगवान शिव शंकर उन भक्तों पर शीघ्र प्रसन्न होते हैं जो कि उनके शिवलिंग के रूप की पूजा करते हैं। इस उपाय को करने से पहले आपको भोलेनाथ के शिवलिंग का शुद्ध जल से अभिषेक करना है, यानी कि शुद्ध जल से उनका अभिषेक करके उन्हें स्नान आदि कराइए। यदि आपके घर में गंगा जल मौजूद है तो आप गंगा जल भी इस जल में मिला सकते हैं। दूध, दही, शहद आदि इन चीजों का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपकी पूजा का पूर्ण फल आपको प्राप्त हो तो भोलेनाथ की शिवलिंग का अभिषेक करते समय आप ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप अवश्य करते रहें। शिव पुराण में बताया गया है कि शिवलिंग का अभिषेक करने के बाद शिवलिंग को अपने दोनों हाथों से रगड़ने से आपके हस्त में, यानी कि आपके हाथ में जो भी दुर्भाग्य की रेखाएं हैं वे मिट जाती हैं। इसीलिए आप अभिषेक के बाद अच्छे से शिवलिंग को रगड़ें जरूर, क्योंकि दोस्तों इस प्रकार से की गई पूजा से आपका भाग्य उदय अवश्य होता है। लेकिन दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना है कि शिवलिंग को रगड़ने वाला कार्य केवल पुरुष ही करें, स्त्रियां व कन्याएं शिवलिंग के स्पर्श से दूर रहें। शिव पुराण में वर्णित है, शिवलिंग के रूप में भगवान शिव शंकर घोर तपस्या में लीन रहते हैं, इसीलिए महिलाओं व कन्याओं को शिवलिंग को स्पर्श करने से मनाही है। केवल पुरुष मात्र ही शिवलिंग को स्पर्श कर सकते हैं और उनको रगड़ सकते हैं। अच्छे प्रकार से शिवलिंग का अभिषेक और रगड़ने के बाद आप अपने दाहिने हाथ यानी सीधे हाथ की मुट्ठी में चावल लें और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते हुए शिवलिंग पर अवश्य चढ़ा दें।
एक बार जाप करके आप एक मुट्ठी चावल या फिर थोड़े से चावल शिवलिंग पर चढ़ाएं। इसी प्रकार से थोड़े थोड़े चावल चढ़ाते रहें और ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। पूरी तरह चावल अर्पित कर देने के बाद आप भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें, मां लक्ष्मी का नमस्कार करें और हाथ जोड़ करके पूर्ण शिव परिवार के समक्ष बैठ जाएं और अपनी धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए प्रार्थना करें। यदि संभव हो तो प्रार्थना करने के बाद ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार यानी एक माला जाप अवश्य करें। इस उपाय में एक रहस्य है कि आपको थोड़े से चावल बचा लेने हैं और उन बचे हुए चावलों को ऐसी जगह पर डाल देना है जहां पर पक्षी आते हों और वे चावल पक्षी खा लें। दोस्तों, ये उपाय इतना सा कार्य करने के बाद ही पूर्ण हो जाता है और इस प्रकार से किए गए उपाय से स्वयं कालों के काल महाकाल, देवों के देव महादेव अति प्रसन्न होते हैं और आपकी जो भी मनोकामना इच्छा थी, धन संबंधी कोई परेशानी थी, वे सभी आपके बाल भोलेनाथ बहुत जल्दी सुन लेते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट में लिखना ना भूलें। जय बजरंग बली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव।